मैं कुमार अविनाश, Gaya ITI Bodh Gaya, Gaya ITI Hariharpur, Gaya ITI Sherghati का निदेशक हूँ। हमारे संस्थान में ITI का प्रशिक्षण दिया जाता है और गया में प्रीमियर इंस्टीट्यूट जो ITI के क्षेत्र में हमारा कॉलेज है। हमारे यहाँ इलेक्ट्रीशियन और फिटर दो वर्षीय कोर्स एवं डीजल मैकेनिक एक वर्षीय कोर्स का प्रशिक्षण दिया जाता है। इसमें हमारे यहाँ सीटीआई जो प्रशिक्षित फैकल्टीज हैं उनके द्वारा ही प्रशिक्षण दिया जाता है। हमारे क्लासरूम में डिजिटल क्लासरूम्स की व्यवस्था है, जिसमें प्रोजेक्टर के द्वारा बच्चों को तरह तरह के रियल टाइम प्रोजेक्ट्स का प्रशिक्षण दिया जाता है और दिखलाया जाता है, जिससे उन्हें समझ में आता है कि उनका जो भी पढ़ाई हो रहा है और जो भी प्रशिक्षण हो रहा है उसका आगे जाके क्या स्कोप है। इसके अलावा हमारे यहाँ मॉडर्न लैब है और जो भी एडवांस्ड जो लैब ncvt नॉर्म्स के अनुसार सरकार द्वारा निर्देशित है वो हमारे यहाँ इस्टेब्लिश्ड है और उसमें इलेक्ट्रीशियन के लिए electric machine trainer, DC, AC और AC, DC motors, generator set, तरह तरह के डीसी मोटर्स, एसी मोटर्स, ये सब की सुविधा उपलब्ध है, तो जिसमें बच्चे जाकर अपना प्रशिक्षण अच्छी तरह से लेते हैं। और इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स के फील्ड में आपको इन्वर्टर और किट के द्वारा भी प्रशिक्षण दिया जाता है। जो भी ncvt नॉर्म्स के अनुसार जो भी ट्रेनिंग और जो भी सिलेबस सर, सरकार द्वारा सुझाया गया है उसका सारा का ट्रेनिंग दिया जाता है। इसके अलावा हमारे कॉलेज में प्लेसमेंट और सेल की व्यवस्था है, जिसमें जो भी बच्चे यहाँ से पास आउट होते हैं उनके लिए नियोजन मेला लगाया जाता है समय समय पे। अभी कुछ दिन पहले ही मारुति सुजुकी कंपनी का नियोजन मेला लगाया गया था, जिसमें 150 लड़कों का सिलेक्शन हुआ था। और हमेशा उषा मार्टिन, भूषण स्टील और ये मारुति सुजुकी, ये सब कंपनी के साथ हमारा कोलैबोरेशन है, जो कि आते रहती है और कैंपस में विजिट करते रहती है और बच्चों को रिक्रूट करते रहती है। तो ये, ये इस तरह का सुविधा हम लोग प्लेसमेंट सेल के द्वारा बच्चों को देते हैं। इसके लिए हम लोग मॉक इंटरव्यू वगैरह भी चलाते हैं ताकि बच्चे इंटरव्यू में अच्छा कर सकें और पर्सनालिटी डेवलपमेंट क्लासेस भी किया जाता है ताकि बच्चे इंग्लिश और लिखने और पढ़ने में उनको किसी तरह का परेशानी ना हो। गवर्नमेंट job के लिए हमने अपने पोर्टल पे एक गेटवे बना रखा है, जिसमें वो सभी तरह के वैकेंसीज़ को अपडेट किया जाता है ताकि बच्चे जानें कि किस तरह का ITI का वैकेंसी निकला हुआ है और उसको कब सब तक भरना है, किस तरह से भरना है। इसके अलावा उस वैकेंसी से रिलेटेड अपडेटेड सिलेबस, टेस्ट मटेरियल और स्टडी मटेरियल भी दिया जाता है ताकि बच्चे पढ़ सकें, सिलेबस चेक कर सकें और उसको टेस्ट देकर अपने आप को एनालाइज भी कर सकें। इससे उनका जो सिलेक्शन का अपॉर्चुनिटीज़ है वो बढ़ जाता है। तो इसके अलावा हमारे कॉलेज में और भी फैसिलिटीज़ है, जैसे कि स्कॉलरशिप बिहार सरकार द्वारा जो दिया जाता है उसकी सुविधा उपलब्ध है। जो भी बच्चे अति पिछड़े वर्ग से, पिछड़े वर्ग से या जो दलित वर्ग से आते हैं उनके लिए स्कॉलरशिप की व्यवस्था है। और इंडस्ट्रियल विजिट करवाया जाता है समय समय पे, जिससे बच्चे हैं जो रियल टाइम में यहाँ से जाने के बाद जो बड़ी बड़ी मशीनों पे कैसे काम करना है उस तरह की चीज़ों से रूबरू होते हैं और फिर जाकर वो कंपनी में जब जाते हैं काम करने के लिए तो उनके लिए नया सा नहीं होता है वो, क्योंकि वो चीज़ पहले से देख सकते हैं तो उनको काम करने में मन भी लगता है और वो काफ़ी फैमिलियर हो जाते हैं उस चीज़ों के साथ। इसके अलावा हमारे यहाँ जैसे कि ऑनलाइन सपोर्ट के बारे में मैंने पहले ही बताया कि गवर्नमेंट job के लिए ऑनलाइन सपोर्ट है, जिसमें आपको study material, test material free of cost दिया जाता है। पोर्टल पे आप जाकर ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं और अपना भविष्य बना सकते हैं। इसके अलावा हमारे कॉलेज में टेन प्लस टू करने की भी सुविधा है। अगर आप मैट्रिक पे ITI करने के लिए आते हैं तो आपको टेन प्लस टू करने के लिए कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। आप Gaya ITI में आइए और यहीं से आपको टेन प्लस टू का फॉर्म भर दिया जाएगा, जिसमें सिर्फ लैंग्वेज के लिए हिंदी और इंग्लिश का आपको एग्ज़ाम देना होगा। बिहार बोर्ड के परीक्षा के समय उसका ड्यूटी निकाला जाता है और आपको ITI का डिग्री मिल जाएगा। तो ITI आपको टेन प्लस टू का डिग्री मिल जाएगा, जो कि टेन प्लस टू आईएससी के इक्विवेलेंट होता है। तो आपको टेन प्लस टू का अतिरिक्त खर्च करने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसके अलावा आप सब जानते हैं कि गवर्नमेंट job के लिए आपको तीन सौ चार सौ पी एस यू है, मेट्रो है, मेंटेनेंस के काम में है, तरह तरह का एयरफोर्स नेवी में रिक्रूटमेंट निकलते रहता है। तो ITI करने से आपको इस तरह का बहुत बड़ा एक विकल्प खुल जाता है और आप कहीं भी जाके job ले सकते हैं। तो इसलिए आप Gaya ITI में आइए और अपने आप को प्रशिक्षित कीजिए, अपने आप के तरह तरह के फैसिलिटीज़ जो स्टूडेंट्स के लिए है उसको लीजिए और उस पर आप अपने आप को प्रशिक्षित करके अच्छा job प्राप्त कीजिए। यही मेरी शुभकामना है आप लोगों के लिए। धन्यवाद।